सोने की जडिया हमारे देश का पुरान नाम जिसे अब तो इंदिया भारत हिंदोस्तान ये सब कुछ कहकर पुकारा जाता है फिलाल मैं बता दू मैं हूँ आपके साथ प्रीना तलवार और आप देख रहे हैं First by TV भारत में लगबग सबी धर्मों के लोग रहते हैं हमारा देश धर्म निर्पेक्ष देश है लेकिन ये कैसी धर्म निर्पेक्षता है जहां एक धर्म के आपति जनक हरकत पर जो तुरंद कानूनी कारिवाई करके उसे जेल तक भेज़ दिया जाता है लेकिन दूसरे समुदा थाए के लोगों के मौके पर तमाम लोग अपने पक्षरक ने सामने आ जाते हैं आज यहां ना किसी धर्म विशेश पर बात की जाएगी नाहीं क्या सही है क्या गलत उसsपर ये जनता का काम है तो आप लोगों को ही इस बात का फैसला करना होगा कि पूरे मामले में क्या सही है और क्या गलत, क्या हुआ और क्या होना चाहिए था दरसल पूरा मामला है कि बीते दिनों टिक टॉक पर फैजल और उनके साथियों ने एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें वो तब्रेज अंसारी के मौत को लेकर बार-बार क्या कह रहे थे सुनिये मार तु दिया तुमने उस बेकसूर तब्रेज अंसारी को लेकिन कल जब उसकी ओलाद बदला ले तो ये मत कहना की मुसल्मान आतंक वादी है इस मामले को गंभीरता से लेते हुए देश के प्रतेक नौजबान ने इस पर आपत्ती जताई अब इसमें भी हिंदू मुसल्मान किया गया क्योंकि आपत्ती जताने वाले हिंदू थे उन्हें ये लगा कि इस तरह की वीडियो बनाने के बाद अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों को भड़काया जा रहा है उन्हें गलत रहा पर जाने के लिए प्रेरित किया जा रहा है रमेश सौलंग की नाम के एक सजग व्यक्ती ने मामले की गंभीरता को समझते हुए इस वीडियो की कमप्लेंट की जिसके बाद साइबर सेल की धारा 151 एक तहत वीडियो बनाने वाले हुसेन शेक, फैजल शेक सादान फारुकी के यूजर अकाउंट्स को बैन कर दिया गया साथी साथ टिक टॉक ने इस पर जीरो टॉलरेंस का बयान भी दिया और ऐसी वीडियो बनाने वालों के खिलाफ टिपणिंग की जिसके बाद फैजल की टीम 07 ने माफी भी मांगी सबधिया गना की किसी को 2 शी बाद यहां टियाओ को बाद निधा लगूंगी लेकिन ये मामला यहां नहीं थमा अब ये वीडियो उस पूरे देश में देखी जा चुकी थी हिंदू संगठन के लोगों में आक रोश था क्योंकि जुस्ट वीडियो पर इतना बवाल हुआ था उसके माध्धम से आतंगबाद को बढ़ावा दिया जा रहा था अल्प संग्यक समुदाई के लोगों ने भी टीम 07 का विरोध किया इस पर राची की रिचा भारती ने फेस्बुक पर पोस्ट किया जिसमें उन्होंने क्या लिखा था ये हर जगा से मिटा दिया गया लेकिन आप सुनिए उन्हीं के मुँझ से कि जस फेस्बुक पोस्ट को लेकर जो वो कह रही है कि उन्होंने नहीं लिखा शेयर किया है उस पर उन्हें धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचाने के लिए IPC की धारा 295A के तहत जेल भीच दिया गया पहले सुनिए क्या था वो फेस्बुक पोस्ट करेंगे कल आपको जो बेल मिली है जमानत मिली है उसमें आदेश में लिखा है जो आपको पांच कुरान बाटना है एक आज ही बाटना है और एक 15 दिन के भीतर क्या आप तैयार है इसको बाटने के लिए नहीं मैं तो रेडी नहीं हूं क्योंकि अगर ऐसा है तो बहुत सारे मुस्लिम लोग भी बहुत गलत गलत पोश्ट करते हैं तो उन पर तो कोई कारवाई नहीं होती जैसे फैजु है टिक टॉक में बीडियो बनाने वाला लड़का है वो बोला कि मुसलमान आतंकवादी ब इतने लापता हो गए सब गायब हो गए 25 परसेंट थे अब 2 परसेंट भी नहीं बच रहें तो कभी उनके मन में आतंकवादी बनने खैल क्यों नहीं आता है यही सब मेरे कोश्चन था पोश्ट था कि आतंकवादी बनना बदला लेने का भावना सिर्फ मुसलमानों में क्य पर गाप करो दुर्गा पाट करो हनुमान चली सब्लोग ऐसा कर रहा जाता तो फैस बुक पोस्ट पर बवाल मर्शने के बाद पोलिस ने रिचो ने अंटिसीपेटरी बेल के लिए अप्लाइ किया जिसके बाद न्याएक दंडदा धिकारी मनीश कुमार सिंग की अदालत म वे रिचौ को 15 दिनों के अंदर 5 कुरान बाटने के लिए कहा जुस पर एक महा बहस खड़ी हो गई है मसला ये है कि कोट की कंडिशनल बेल में कुरान बटवाना कहा करने आ है मौलाना और मुस्लिम समुदाय के लोगों का कहना है कि कुरान बाट देने से रिचा जो की एक हिंदू रड़की है उनका क्या चला जाएगा जिस पर जनता की तरफ से बहुत से सवाल आ रही है मुस्लिम समुदाय के लोगों ने AMU में मंदर बनने का विरोध किया सवाल ये भी है कि अगर कोई मुस्लिम व्यक्ति सनातन धर्म या फिर अन्य हिंदू रीतियों को लेकर आपत्ती जनक पोस्ट करता है तो क्या उसे गीता बाटने के लिए आदेश दिया जाएगा रिचा का एक छोटा सा पोस्ट एक धार्मिक मामला वन चुका है लेकिन क्यों धर्म को लेकर विवाद किसलिए क्या देश में धर्मबाद इतना ज्यादा बढ़ गया है कि आपसी भावनाओं को ठेस पहुचानी की सजा अब आरोपी की धार में भावनाओं को ठेस पहुचा करती जाएगी फिलहाल अगर रिचा कोट की इस सजा की अवहेलना करती है तो जमानत रद हो सकती है इसके लिए उन्हें अब हाई कोट जाना होगा साथ हजार के दो निजी बॉंड जमा करने के बाद सोमवार को रिचा जील से बाहर आ गई है लेकिन 15 दिन के भीतर उन्हें 5 रिसिप्ट को दिखानी होगी लेकिन मुद्धा वही की वही है कि अगर रिचा को कुरान बाटने की सजा मिली है तो क्या अगले बार मुस्लिम समुदाय की लोग धर्म को लेकर कोई आपती जनक पोस्ट करते है तो क्या उन्हें गीता बाटने की सजा सुनाई जाएगी और एक और सवाल यहाँ पर है कि तबरेज अंसारी की नाम पर आतंगवाद को बढ़ावा देने वाली टीम 07 जेल की सलाकों के पीछे क्यों नहीं गई इन सब पर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएगा और जाते जाते एक बार आपको फिर से बता दे कि रिचर भारती को पांच कुरान बाट कर उसकी रसीद कोट को दिखानी होगी लेकिन उन्होंने कुरान बाटने से साफ साफ इंकार कर दिया है फिलाल इजासतीजे इस वीडियो पर आपका क्या कुछ कहना कॉमेंट में लिकर जरूर बताएगा और इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिलकुल मत भूले चैनल को सब्सक्राइब कीजे बने रहे है फिर्स्ट वाइट के साथ नमस्कार